दिल्ली के tis hazari court में फायरिंग की घटना सामने आई है। इस घटना में किसी के घायल होने की खबर नहीं है। जानकारी के मुताबिक किसी बात को लेकर वकीलों के बीच बहस की वजह से ये घटना हुई।
आज एक तीस की हमारे पास पी सी आर कॉल आई थी कि tis hazari court में एक फायरिंग की घटना हुई है। हमारे डी सी पी, एस एच ओ और सभी लोग मौके पे हम पहुंचे हैं, वेरीफाई किया है। अभी हमें पता लगा है कि पांच हमें खाली खोल मिले हैं और दो ग्रुप है इनके वकील के, इनके आपस में कोई कहा सुनी और उसके बाद फायरिंग हुई है। हम लोग मौके पे पहुंच गए हैं, एफ एस एल की टीम हमारे साथ है और हम लोग जांच कर रहे हैं और सभी पहलुओं पे जांच की जाएगी और लीगल एक्शन ले रहे हैं।
पकड़ा गया
देखिए, ये अभी हम वेरीफाई कर रहे हैं कि कौन है, क्योंकि हमें सी C T V footage social media से मिल रहे हैं और जो फिजिकल हम लोग जहाँ जांच कर रहे हैं यहाँ से हमें पता लग जाएगा कि कौन इनके पीछे है और किसने फायरिंग की है।
झगड़े के पीछे वजह क्या रही है सर? झगड़े
देखिए, अभी बहुत जल्दी है झगड़े के पीछे वजह बताना। हो सकता है इनकी आपस की रंजिश हो या और कोई बात हो, हम लोग जांच करके बता पाएंगे।
सर, पिस्टल लाइसेंसी थी क्या अवैध हथियार क्या था?
देखिए, अभी हमें खोल मिले हैं, वो अभी एफ एस एल हम भेजेंगे, उसके बाद हमें पता लग जाएगा कि अगर लाइसेंसी है या नहीं है।
कितने राउंड गोलियां चली होंगी सर?
अभी हमें लगभग पांच खोल मिले हैं खाली, बट फिर भी जांच जारी है कि और भी चली हैं या इतनी है।
सर, कोई पकड़ा गया अब तक?
नहीं, अभी हमने डिटेन नहीं किया है किसी को, बट हमारी टीमें काम कर रही हैं।
सारे कितने लोग की टीम लगाई गई है?
देखिए, टीम तो पूरा जिला ही लगता है, बाकी टीम्स भी लगती हैं कि इस तरह का सेंसिटिव इंसिडेंट हुआ है तो हम लोग एक्शन ले रहे हैं इसमें।
Thank you sir.
सुरक्षा जो पुख्ता है, बावजूद इसके इतना हथियार अंदर ले जाने की घटनाएं लगातार।
देखिए, इसकी बात भी हम जांच करेंगे क्योंकि हमारी सिक्योरिटी विंग की यहाँ सिक्योरिटी है, उसके बाद हमारे अंदर भी है, तो ये किस तरह से लेके पहुंचे हैं, अगर ये लॉयर्स हैं और ये अपनी किस तरह से अंदर लेके गए हैं या और कोई दूसरे हैं जो उनके वेश में है, ये सारा हम जांच के बाद ही बता पाएंगे।
पिछले कुछ दिनों से हमारे सेक्रेटरी साहब अतुल कुमार शर्मा जी से कुछ किसी बात को लेकर बाहर के कई इश्यूज़ पे मेरी रिफ्ट चल रही थी और कल रात को मुझे अतुल शर्मा जी ने फ़ोन किया, जिस पर मुझे अतुल शर्मा जी ने और उनके भाई ललित ने गालियाँ देनी शुरू कर दी कि कल तू कोर्ट आएगा तो हम तुझे देख लेंगे, तुझे गोली मार देंगे। आज मैं आया तो आज हमारी आपस में झगड़ा हो गया और उसके बाद ये सब मुझे एक्चुअली झगड़ा ऐसे हो गया, प्रधान जी ने हमें आ, मैंने प्रधान जी से बोला, प्रधान जी का फ़ोन आया कि इस बात को ख़त्म करो, और प्रधान जी ने मुझे अपने चैम्बर बुलाया बात करने के लिए। मैं प्रधान जी से बात करके नीचे उतरा ही था कि इन्होंने बाहर मेरे साथ झगड़ा कर दिया।
सर, जो आज मामला इतना बिगड़ गया, गोलियां भी चल गईं, उस उसकी क्या वजह है?
आखिर गोली क्यों चली?
क्या वजह
नहीं,
गोली क्यों चलने की
रही?
वो गोली मैंने नहीं चलाई, वो बंदरों को भगाने वाली टॉय गन थी, बंदर भी थे,
नौबत क्या आई?
हम्म
वो मैंने गोली, उसमें गोली में मेरा कोई रोल नहीं है, ना मैंने कोई किसी तरह की कोई गोली चलाई है।
ओके, तो सर विवाद किस चीज़ को लेकर है?
विवाद हमारे बाहर के कुछ इश्यूज थे, उनको लेकर हमारा आपस का झगड़ा चल रहा था।
ओके, तो अब इसमें आप क्या लीगल कोर्स ऑफ एक्शन करेंगे सर?
अब जो लीगल कोर्स ऑफ एक्शन होगा वो तो होगा ही।
जी।
दूसरे दूसरी पार्टी की तरफ के खिलाफ भी आप,
मेरे को मैं उनके खिलाफ कंप्लेंट दूंगा जिन्होंने मेरे साथ मारपीट की है और उन्होंने जिन्होंने गोली चलाई है, मैं उनको ही पहचानता हूँ, उनकी फुटेज भी है हमारे पास, वो उनकी गोली चलाते की फुटेज भी है, वो भी मैं पुलिस में दूंगा।
हम्म हम्म
और
तो आखिर गोली किसने चलाई थी सर?
तो सर
गोली एक ललित शर्मा, उनका सेक्रेटरी साहब का छोटा भाई था, और उसके बाद वहाँ एक सचिन सागवान लड़का था वो, और एक अंकित यादव, तीन चार लड़के थे जिन्होंने ये गोलियाँ वहाँ चलाई।
हम्म तो सर गोली चलाते हुए जो विजुअल्स हैं उसमें आप भी नजर आ रहे हैं, आपका क्या कहना है इस बारे में?
नहीं, मैंने इस तरह की कोई गोली नहीं चलाई, ना मैंने कोई फायरिंग की है।